Hello my dear students, तो कैसे हैं आप सब? मैं उम्मीद करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे, पढ़ाई बहुत अच्छे से कर रहे होंगे। सो, आज स्टार्ट करने वाले हैं आपका एक सब्जेक्ट जिसका नाम है MMI, यानी कि metrology and measuring instrument. अब आप ये सोच रहे होंगे कि सर ने ये गले में क्या डाला हुआ है। भाई ये तैयारी है आपको MMI पढ़ाने की। मैं टेलर बनने की तैयारी नहीं कर रहा हूं, आपको MMI पढ़ाना है मुझे। तो MMI पढ़ाने के लिए मैंने जो है कुछ चीजों का यूज करना है, क्योंकि इसमें जितनी भी बात होगी, देखो ये जो चीज है ये क्या है, Measuring टेप। और Measuring टेप का इस्तेमाल किस लिए किया जाता है? चीजों को मापने के लिए, मेजर करने के लिए। और इस सब्जेक्ट के अंदर हम सारी चीजें मापने वाली ही पढ़ने वाले हैं। कुछ गेजेस हैं, कुछ इक्विपमेंट्स हैं, कुछ टूल्स हैं। ये भी क्या एक तरह का टूल ही है जिसको Measuring टेप बोलते हैं, जो क्या करता है कि चीजों को, लेंथ को नापता है। किस किस में नापता है? सेंटीमीटर में, इंचेस में, फीट में। तो ये क्या है? ये टूल है एक तरह का। तो ये कौन सी डिवाइस है? Measuring डिवाइस है एक तरह की, ठीक है। तो इन्हीं चीजों को हमें क्या पढ़ना है, MMI के अंदर पढ़ना है, metrology and measuring instrument में पढ़ना है। अब इस लेक्चर को पूरा देखना, इस लेक्चर के लास्ट में स्ट्रेटजी भी बताने वाला हूं जो आपको बहुत हेल्प करेगी MMI कंप्लीट करने में, वो भी बहुत जल्दी से, ठीक है। अब देखो, जब Syllabus डिस्कशन इस लेक्चर में हम करने वाले हैं, पूरा लेक्चर नंबर वन है ये, जिसमें हम ये पता करेंगे कि हमें सब्जेक्ट में पढ़ना क्या है। भाई मैदान में उतरने वाले हो, कम से कम ये तो पता हो दुश्मन कौन कौन है, नहीं तो बहुत मारेंगे पकड़ करके, है ना। और कहां कहां से आएंगे ये भी पता होना चाहिए। तो मैदान में एंटर कैसे करना है वो भी पता होना है, दुश्मन कौन है वो भी पता करना है, और बाहर कैसे निकलना है वो भी पता करना है, है ना। तो फंसना नहीं है किसी भी चीज के अंदर। तो सबसे पहले ये पता होगा कि Syllabus क्या है आपका। तो छह चैप्टर्स इसमें हम पढ़ेंगे, सिक्स चैप्टर्स, जिसमें से पहला चैप्टर होगा इंट्रोडक्शन ऑफ metrology, यानी कि metrology का परिचय। metrology का परिचय, metrology के परिचय में क्या क्या आएगा, उसकी डेफिनेशन आएगी, है ना, उसकी परिभाषा, स्कोप, फीचर्स, है ना, इसके स्टैंडर्ड्स और measurement आएगा, इसकी कुछ इंपॉर्टेंट डेफिनेशंस आएंगी। वो सब किस में पढ़ेंगे हम, इंट्रोडक्शन ऑफ metrology में पढ़ेंगे। दूसरा chapter linear and angular measurement क्या होते हैं, रेखिक और कोणीय मापन, ये हम पढ़ेंगे दूसरे चैप्टर में। और ये चैप्टर बहुत बड़ा है, सेकंड चैप्टर काफी बड़ा है। जैसे सीएनसी हमने पढ़ी थी, है ना, तो जो लोग नए हैं उन्हें बता दूं, हमारे जो चैनल है इस पर कंप्लीट सीएनसी की playlist आपको मिल जाएगी। आप चैनल को विजिट करिए और अपनी सीएनसी कंप्लीट पढ़िए। उसके नोट्स आपको mpoly के टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएंगे, वहां जाकर के आप अपने notes free of cost download करके पढ़ सकते हैं। अब देखिए, ये चैप्टर जो है काफी बड़ा है, है ना। अब इसको मैं पहले क्यों नहीं पढ़ा रहा हूं, पहले मैं पढ़ाऊंगा introduction of metrology, first chapter. उसका रीजन है, अगर आप कोई वजन उठाते हैं तो एकदम से आप भारी वजन नहीं उठा सकते, आपको धीरे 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 वेट बढ़ाना होता है। तो पहले मैं आपको ये समझ लीजिए, अगर आपको 100 किलो वजन उठाना है ना, तो पहले मैं आपको 20 किलो देने वाला हूं, उसके बाद दूंगा डायरेक्ट 80 किलो, तो भारी नहीं लगेगा इतना, ठीक है ना। एकदम से 100 किलो उस कमर पर रख दूंगा तो गिर जाओगे, तो गिरने नहीं दूंगा, आराम आराम से। तीसरा चैप्टर है measurement ऑफ सरफेस फिनिश, सतह परिष्करण का मापन, ठीक है। फोर्थ है लिमिट फिट्स एंड टॉलरेंस। पांचवा चैप्टर है measurement of screw thread and gears, screw thread और गियर का मापन किस तरीके से किया जाता है वो सारा इस चैप्टर में हम पढ़ेंगे। और लास्ट चैप्टर है हमारा इंस्ट्रूमेंटेशन, यंत्रीकरण, ठीक है। तो ये छह के छह चैप्टर्स हमें सीरियल वाइज पढ़ने हैं, कोशिश करूंगा सीरियल वाइज पढ़ाऊं। सेकंड चैप्टर जो है सबसे बड़ा है, जैसे सीएनसी में हमने थर्ड चैप्टर हम पढ़ रहे हैं पार्ट प्रोग्रामिंग लास्ट में एकदम, क्यों सबसे बड़ा चैप्टर है। अब हमने 80% Syllabus कवर कर लिया है सीएनसी का, अब हम पार्ट प्रोग्रामिंग पढ़ रहे हैं, 90 टू 95% Syllabus खत्म हो गया, तो आपको कोई सीएनसी में फेल नहीं कर सकता। इसी तरीके से अगर मैंने इसका 80-90% कंप्लीट करा दिया तो आपको mmi में कोई फेल नहीं कर पाएगा। मैं क्यों बोल रहा हूं ये बात, मैं इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि आप सब फाइनल ईयर में हैं और फाइनल ईयर में अगर आपकी बैक लग गई तो आपको बहुत दिक्कत हो जाएगी। आप ये समझ लीजिए अगला साल पूरा घूम जाएगा आपको डिप्लोमा मिलने में, क्योंकि आपकी छह महीने बाद बैक का एग्जाम होगा, फिर डिप्लोमा आएगा, फिर पूरा प्रोसेस बहुत गड़बड़ हो जाता है, रीचेकिंग ये सब बहुत, वो उससे दूर ही रहना है तुम लोग को। तो कोशिश ये करनी है कि इस सेमेस्टर में बैक ना लगे एक भी, इसलिए कमर कस के पढ़ाई करना भाई, बिल्कुल सच बता रहा हूं। अब ये छह के छह चैप्टर्स हम लोग कवर करेंगे, जिसमें सबसे पहला चैप्टर जो हम पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे इंट्रोडक्शन ऑफ metrology, metrology का मापन। अब देखो पहला चैप्टर हम लोग शुरू कर रहे हैं। इस, इस लेक्चर में, इस लेक्चर में जो है वो Syllabus पूरा पूरा डिस्कस होगा आपका, और एक स्ट्रेटेजी बताऊंगा। पहला चैप्टर हम शुरू करते हैं, जिसमें पहला चैप्टर क्या है हमारा, इंट्रोडक्शन ऑफ metrology है, metrology का परिचय। अब इसमें हम पढ़ने क्या क्या वाले हैं वो देखो। सबसे पहले इसमें चैप्टर वन को हमने पांच हिस्सों में बांटा है, पांच हिस्से हैं इसमें, ठीक है। पहला हिस्सा है definition of metrology. Definition of metrology में बहुत सारे कुछ और टॉपिक्स भी हैं, ठीक है। Metrology की परिभाषा सबसे पहले पढ़ेंगे, metrology की परिभाषा, metrology है क्या, सबसे पहले ये पढ़ना है, ठीक है। एकदम जीरो से पढ़ाऊंगा, एकदम जीरो से। स्टैंडर्ड ऑफ measurement, मापन के मानक, इसके मा, मापन जो होता है measurement, उसके क्या मानक हैं, उससे पहले ये पढ़ेंगे measurement क्या होता है, उसके बाद मानक पढ़ेंगे, ठीक है। उसके बाद types of error, controllable and random errors, उसके बाद प्रकार की त्रुटियां, नियंत्रण, नियंत्रणीय और यादृच्छिक, ये दोनों हमें पढ़नी है। फिर आएगा फोर्थ, इसमें कुछ इंपॉर्टेंट डेफिनेशंस हैं जो एग्जाम में पूछी पूछी जाती है भाई साहब, हर हर साल पूछता है। Precision, accuracy, sensitivity, hysteresis, response time, repeatability, calibration, uncertainty of measurement और इंटरचेंजेबिलिटी। ये चार टॉपिक ऐसे हैं, ये फोर्थ टॉपिक जो है इसमें से आपका कोई ना कोई रखा हुआ मिलेगा और कोई तीन या चार हर साल इनमें से एग्जाम में पूछे जाते हैं। इनमें मोस्ट इंपॉर्टेंट जो है वो प्रिसीजन, एक्यूरेसी, इंटरचेंजेबिलिटी, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, और सेंसिटिविटी ये पूछता ही पूछता है। लेकिन ये सारे ही मैं आपको पढ़ाने वाला हूं, पढ़ेंगे वो इस सब्जेक्ट के अंदर जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, सबसे पहले वो कवर कर लेना है। मेन मोटो क्या है, पास होना। पांचवा है स्टैंडर्डाइजेशन एंड स्टैंडर्डाइजेशन ऑर्गेनाइजेशन। तो मानकीकरण क्या होता है और मानकीकरण संगठन क्या होते हैं, संस्थाएं क्या होती हैं, वो सब हम पांचवें टॉपिक में पढ़ने वाले हैं। तो ये पांचों के पांचों टॉपिक अगर आपने अच्छे से पढ़ लिए तो आपका चैप्टर वन फिनिश हो गया। अब इसको कराऊंगा कितने लेक्चर्स में, सिर्फ दो लेक्चर में मैक्सिमम, हो सकता है मैं एक में भी करा दूं, ठीक है, मैक्सिमम दो लेक्चर्स इसके आएंगे चैप्टर वन के, और चैप्टर वन आपका फिनिश हो जाएगा। इसके नोट्स mpoly के टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, और इसके नोट्स जो है वो डाउनलोड कर लेना। अब आपके दिमाग में चल रहा होगा कि सर नोट्स बनाने हैं क्या, या किस तरीके से पढ़ना है, कैसे हम पूरा सब्जेक्ट कवर कर सकते हैं, वो सारे डाउट आपके इस स्ट्रेटजी में क्लियर कर दूंगा। इसके बाद कोई mmi की स्ट्रेटजी नहीं बताऊंगा, बिल्कुल नहीं बताऊंगा। अगर अभी से फॉलो करोगे कब mmi कंप्लीट हो जाएगा तुम्हें पता भी नहीं चलेगा। देखो स्ट्रेटजी क्या है mmi के लिए, तो mmi के लिए जो सबसे पहली हमारी पॉइंट है, चार या पांच मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट, अगर इनको फॉलो कर लिया तो आपको mmi में कोई पास होने से नहीं रोक पाएगा, ठीक है, ये मेरी गारंटी है। पहला, अटेंड डेली लेक्चर्स। तो आपको डेली लेक्चर्स लेने हैं, जहां मैंने लेक्चर अपलोड किया आपको लेक्चर देख लेना है। जैसे ही लेक्चर अपलोड होगा तुम्हें सारे डिस्ट्रैक्शंस बंद कर देने हैं, सारे काम रोक देने हैं, ठीक है। ये समझ लो कि बस तुम्हें उस टाइम पढ़ाई करनी है, चाहे वो आधे घंटे का लेक्चर हो, चाहे वो दस मिनट का लेक्चर हो, चाहे पंद्रह मिनट का हो, चाहे एक घंटे का हो। जब तक तुम डेली लेक्चर नहीं देखोगे तुम्हें ना सोना है ना खाना है। तुम कब लेक्चर देख रहे हो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, रात में देखो दिन में देखो, लेकिन जैसे ही लेक्चर अपलोड हो, mmi का ये पहला लेक्चर आया इसको कंप्लीट देखो, जैसे ही दूसरा लेक्चर आया कंप्लीट देखो, और और उसके नोट्स अभी बताऊंगा क्या करना है नोट्स का, लेक्चर देख लो डेली, ठीक है। पहला पॉइंट आपका कवर हो गया स्ट्रेटेजी का। अब देखो, no need to make notes but your own words, but use your own words. क्या बोल रहा है ये, ये मैं ये मेरा सेकंड पॉइंट है जो मैंने इसमें डाला है, वो ये है कि आपको नोट्स बनाने की जरूरत नहीं है, बिल्कुल नोट्स मत बनाना, ये मैं रिटर्न में बोल रहा हूं, नोट्स बनाने की जरूरत ही नहीं है तुम्हें, बिल्कुल नोट्स मत बनाओ, ठीक है। लेकिन तुम्हें क्या करना है, तुम्हें एक कॉपी ले लेनी है, और कॉपी में क्या करना है, जैसे मैंने metrology पढ़ाई, मैंने पढ़ाया आपको metrology, तो आपको क्या करना है, metrology की कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो आपको लग रहा है कि भाई ये जो बातें सर ने बोली ये जरूरी है और ये इस चीज में लिखी हुई नहीं है, तो उसको पॉइंट वाइज लिख लो यहां पे, ताकि जब आप रिवाइज करो तो वो चीज आपको याद आए, क्योंकि बार बार तो लेक्चर नहीं देख सकते ना, कहां ढूंढोगे पॉइंट्स। तो क्या किया आपने, metrology Lecture 1 डाल लिया और Lecture 1 के कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स लिख लिए। उसके बाद कल को दोबारा लेक्चर देखना भी पड़ता है तो आपको पता होगा कि इसमें ये ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है, ठीक है। दूसरी चीज हो गई। तीसरी, नोट जो है वो निकाल करके रखना, डाउनलोड करके अपने फोन में, टैबलेट में, लैपटॉप में, जहां भी चाहो वैसे रखना। प्रिंट आउट निकलवाना चाहो प्रिंट आउट निकलवा लेना, ठीक है। अगर मोबाइल से काम चल, चल जाए मोबाइल से चला लो, कोई दिक्कत नहीं है। अब use recall after you complete a lecture. अब रिकॉल करना है तुम्हें, रिकॉल कहां से होगा, यहां से होगा रिकॉल। मतलब कि जो मैंने पढ़ाया उसके बाद लेक्चर बंद करने के बाद भाग मत जाना, लेक्चर पूरा देखो, पूरा लेक्चर देखने के बाद उसको पूरा रिकॉल करना है शुरू से लास्ट तक कि सर ने पहले क्या पढ़ाया था, metrology पढ़ाया, उसके बाद क्या पढ़ाया सर ने, उसके बाद सर ने स्टैंडर्ड पढ़ा दिया, उसके बाद क्या पढ़ाया, measurement पढ़ा दिया, उसके बाद क्या पढ़ाया, प्रिसीजन पढ़ा दिया। तो जैसे जैसे जो भी मैं पढ़ाता जा रहा हूं, ठीक है, वो आपको याद रखना है कि इसमें अगर स्टैंडर्ड ऑफ स्टैंडर्ड सर ने पढ़ाया, स्टैंडर्ड क्या है वो तुम्हें पता होना चाहिए लेक्चर देखने के बाद। अगर नहीं पता है that means तुमने लेक्चर सही से नहीं देखा है, ठीक है। ये पॉइंट्स तुम्हें याद हो जाने चाहिए आज, तो रिकॉल का यूज करना है तुम्हें कम, लेक्चर कंप्लीट होने के बाद, ठीक है। चौथा पॉइंट है क्या, अवॉइड प्रोक्रेस्टिनेशन। प्रोक्रेस्टिनेशन क्या होता है, टाल मटोल। टाल मटोल बिल्कुल नहीं करनी तुम्हें। ये नहीं कि लेक्चर आ गया कल देख लेंगे परसों देख लेंगे, उससे क्या होगा, अगर तुमने आज लेक्चर नहीं देखा आज का, तो आज लेक्चर एक है, कल को कितने हो गए दो, तीन दिन के बाद कितने हो गए पांच, ठीक है। तो तुम क्या करोगे, लेक्चर्स को इकट्ठा करते जाओगे और जब वो इकट्ठे होंगे तो लास्ट में जब एग्जाम का टाइम आएगा पूरी playlist होगी तुम्हारे पास और तुम ये सोच रहे होंगे शुरू करूं या ना करूं, कि अब तो मैं पास, फिर तुम्हें नेगेटिव थॉट्स आते हैं कौन से, कि जी अब तो मैं पास ही नहीं हो पाऊंगा, अब तो मैं कुछ भी कर लूं मैं mmi में पास हो ही नहीं सकता। एक ने ये बताया था कि mmi में तो कोई पास होता ही नहीं है, और वो मेरे दूर के चाचा का बेटा था, उसने कहा था mmi में तो नाइन्टी परसेंट बच्चे फेल ही हो जाते हैं, तो शायद नाइन्टी में मैं भी होऊंगा। नहीं होता ऐसा यार, बिल्कुल नहीं होता। नाइन्टी परसेंट बिल्कुल फेल वेल नहीं होते, ठीक है, सब पास होते हैं, बस तुम्हारी मेहनत पर डिपेंड करता है, तुम सिर्फ बहाने मारते हो। तो टालना नहीं है तुम्हें, प्रोक्रेस्टिनेशन को एकदम अवॉइड कर देना है तुम्हें, बिल्कुल टालना नहीं है। सारे काम छोड़ दो, लेक्चर आया लेक्चर तुम्हें देखना है, ठीक है। मजा आ रहा है मुझे कमेंट करो, कोई चीज चेंज करनी है तो भी कमेंट करो कि सर इस चीज को इस तरीके से पढ़ाइए, मैं उस चीज को उस तरीके से आपको पढ़ा दूंगा, लेकिन तुम्हें कमेंट करनी है। अगर अच्छा लग रहा है अच्छा बताना है, गलत लग रहा है गलत बताना है, ठीक है। कमेंट जरूर करना, तुम्हारी कमेंट से बहुत मोटिवेशन मिलती है। मैं रात को अगर खड़े होकर पढ़ा रहा हूं, सिर्फ तुम्हारी मोटिवेशन है जो मुझे खड़ा करती है और पढ़ाने को मजबूर करती है। तो इसलिए कमेंट जरूर करना कि सर बहुत अच्छा लग रहा है, समझ में आ रहा है, सर नोट्स अच्छे हैं, नोट्स में ये चेंज कर दीजिए, नोट्स में ये बढ़ा दीजिए। हिंदी और इंग्लिश दोनों में नोट्स रहते हैं, है ना, वैसे ही रहेंगे।
पांचवा, रिवॉर्ड योरसेल्फ, ये मेरा फेवरेट है, मैं इसी पे काम करता हूं। रिवॉर्ड योरसेल्फ, तुमने एक घंटा पढ़ लिया, अब एक घंटा पढ़ने के बाद तुम्हें अपने आप को रिवॉर्ड देना है। रिवॉर्ड क्या देना है कि चलो आज तुम दस मिनट मोबाइल एक्स्ट्रा चला सकते हो, है ना, आज तुम दस मिनट रील्स देख सकते हो, तो ये तुम्हारा अब रिवॉर्ड है, सिर्फ दस मिनट। अब उसको दस घंटे में मत चेंज कर देना रिवॉर्ड। या फिर तुम कुछ बाहर अच्छा खाने जा सकते हो कि भाई अगर आज तुमने एक घंटा पूरे दो घंटे पढ़ाई कर ली तो आज हम बर्गर खाएंगे, है ना, या फिर जो तुम्हें पसंद है, कुछ भी जो तुम्हें पसंद है हम वो खाएंगे। तो ये तुम्हारे लिए रिवॉर्ड होता है, तुम्हें अपने आप को ना अच्छा लगता है उस चीज़ से, ठीक है, कि भाई आज अगर मैंने चार घंटे पढ़ाई की तो मैं अपने आप को ये गिफ्ट दूंगा। अपने आप को गिफ्ट दिया करो यार, अच्छा वैसे बोला करो वेल डन, आज तुमने चार घंटे पढ़ाई की, गुड। तो इस तरीके से अपने आप को बोलोगे तो बहुत अच्छा लगेगा, बहुत अच्छा करते जाओगे लाइफ में। जैसे वो कहते हैं ना, किस्मत में लिखा है तो मिल ही जाएगा, किस्मत में लिखा है तो मिल ही जाएगा, नहीं मिला तो छीन लाएंगे। भाई मेरा सिंपल सा फॉर्मूला है, मेरे को कोई चीज़ नहीं मिलती मैं छीन लेता हूँ, ठीक है। कैसे छीनता हूँ? मेहनत करके छीनता हूँ, ऐसे नहीं कि ऐसे जाते हुए छीन ली, नहीं, चोर थोड़ी ना है यार। लेकिन वो चीज़ है, मेहनत पे, किस्मत पे नहीं बैठ सकते हर चीज़ को लेकर के कि किस्मत में होगी तो मिल जाएगी, नहीं मिली तो छीन लेंगे ना, इसलिए छीनने पर बिलीव करता हूं मैं तो भाई। तो रिवॉर्ड योरसेल्फ, अपना आप को रिवॉर्ड दो, अपना अपने आप को शाबाशी दो, कोई और देने नहीं आएगा तुम्हें शाबाशी, और एक्सेप्ट योर पेरेंट्स, बस तुम्हारे पेरेंट्स दे सकते हैं तुम्हें, अदरवाइज कोई नहीं दे सकता, कोई तुम्हें सपोर्ट नहीं करेगा, कोई तुम्हें तुम्हारा साथ नहीं देगा, जो बोलता है झूठ बोल रहा है वो, कोई नहीं देता, सिर्फ तुम्हारे पेरेंट्स तुम्हारा साथ देंगे। तो बस याद करो कि अगर तुम अभी हॉस्टल में हो या तुम रूम पर हो या तुम घर पर हो, तुम पढ़ाई कर रहे हो अभी, तुम्हारे फादर तुम्हारी मदर को तुम्हें अब रेस्ट देना है, ठीक है। रेस्ट कैसे, उन्हें कंफर्ट लाइफ देनी है, अच्छी लाइफ देनी है, उसके लिए तुम्हें पढ़ना है बस। तुम्हें पास होने के लिए नहीं पढ़ना, तुम्हें mmi क्लियर नहीं करना। mmi बहुत लोगों ने क्लियर किया है यार, पहले लाखों करोड़ों लोग क्लियर कर चुके हैं इसको। ये बस एक किताब पढ़नी है, किताब पढ़ी और पास हो गया, बस इतना ही होता है, समझ समझे पास हो गया। लेकिन तुम्हें मेन मोटिव क्या है यार, पैसा कमाना है, और पैसा कमाने के लिए तुम्हें पढ़ना पड़ेगा, अच्छा अच्छे नंबर्स लाने पड़ेंगे, कंपीट करना पड़ेगा, अपनी स्किल्स को डेवलप करना पड़ेगा, क्योंकि अब मेन चीज़ ना तुम्हारे पेरेंट्स है बस, तो उन्हें दिमाग में रखो इस टाइम वो क्या कर रहे हैं, वो तुम्हारे लिए बहुत मेहनत कर रहे हैं। जो तुम्हारे लिए तुम्हारे मम्मी पापा कर देंगे वो लाइफ में कोई तुम्हारे लिए नहीं कर सकता, कोई नहीं कर सकता। अगर किसी ने साथ दिया है तो वो मेरा भी मेरे पेरेंट्स ने दिया है, और किसी ने नहीं दिया, कोई नहीं देता किसी का साथ, ठीक है। सिर्फ बकवास करते हैं जो बोलते हैं ना कि हम साथ देंगे और एंड तक साथ रहेंगे और ये होगा और वो होगा, कुछ नहीं होता भाई, ठीक है। सिर्फ पेरेंट्स तुम्हारा साथ देंगे और उन्हीं पर भरोसा रखो लाइफ में, और किसी पर एकदम से भरोसा मत करना मेरे भाई, दिक्कत हो जाएगी, ठीक है। तो ये लेक्चर आपका यहीं रोकते हैं। नेक्स्ट, अब आप नेक्स्ट लेक्चर में मिलेंगे जिसमें हम आपका जो चैप्टर वन है उसको स्टार्ट कर देंगे। अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लो, लेक्चर को लाइक कर दो, कमेंट्स किया करो, है ना। और आप हमें Instagram पे भी फॉलो कर सकते हैं, mpoly01 हमारा Instagram का यूजर नेम है। आपको इसकी pdf mpoly के टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी, लिंक डिस्क्रिप्शन में है दोनों का। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट लेक्चर में।
एक नए टॉपिक के साथ, नए चैप्टर के साथ। तब तक के लिए सी यू, बाय बाय।